कैसे हैं आप सब आज मैं आपके साथ बहुत जवर्दस्त आलू का परठा की रसे पिशर करने जा रही हूं आपने इस मेरी तरह अगर बना लिया ना तो बहुत ज्यादा स्वाधिस्ट लगेगा यह मेरी गैरंटी है सबसे पहले देख लें कि यहां पर मैंने आलू उबलने क एक साथ मैंने डाल दिया यहां पर कुछ दरदरा सा सिर्फ आपको कूट लेना है फिर इसमें एक इंच अध्रक का टूड़ा जो है वह मैंने ग्रेट करके डाल दिया है आप लैसन अध्रक हरी मिर्च का पेस्ट भी इसमें डाल सकते हैं अब यहां पर मैंने चॉप किया बाओडर सकते हैं अब यहाँ पे लो फ्लेम पे ही मैंने से कुछ सेकेंड तक भूना फिर इसमें उबला हुआ जो अलू है वह मैंने इसमें अब चाहें तो पेहले ही इसे मैश करके इसमें डाल सकते हैं लेकिन क्योंकि उबला हुआ है तो मैं कड़ाही में ही इसे फ्राइ करते हुए मैश कर लूँगे और आप देख सकते हैं इसी तरह से मैंने इसे मिक्स करते हुए मैश भी किया है और गाइज बलेव किजेगा कि आपने इस तरह से बना के खा लिया ना बहुत जबर्दस लगे मतलब हसिएगा नहीं, मुझे सिर्फ अपने हाथ का ही आलू का पराठा पसंद आता है, फिर मैंने इसमें डाला है नमक स्वाद की अनुसार और थोड़ा सा काला नमक भी डाला है, इसे अच्छे से लैडल से मैश किया है, मैंने कई लोगों के हाथ से, कई लोगों के हाथ का बना हुआ अलू का पराठा खाया है, मैंने स्ट्रीट पराठा भी खाया है, अलू का पराठा लेकिन मुझे सिर्फ अपने हाथ का पसंद आता है, और इसी वज़ा से मैं आपको बोल रही हूं, और मैं इसमें कोई अपने बारे में ये नहीं बोल रही, मैं ये सच्ची बा पर पत्र डाल दिया है ओर थंडा होने के बाद ही यहां पर मैंने पराथा बनाना शुरू किया है बड़ी लोई यह मिक्स्चर भरा है वह मिलेगा यह प्राठभ चाय के साथ चठनी के साथ अचार के साथ बटर सिर्फ बडर के साथ भी आप इसे खा सकते तो आपको बहुत मज़ा आजाएगा और आप बिलिव नहीं करेंगे कि इतना टेस्टी बस मैं चाहती हूँ कि आप एक बार इसी तरह से बनाएं तब आप पहले से गरम कर लिया फिर इसे दोनों तरफ से सेका है सेकने के बाद इसके उपर आपकी मर्जी है घी लगा सकते हैं घी और बटर में यह ज्यादा टेस्टी लगेगा यहाँ पर मैंने सिर्फ तेल लगाया है और इतना करारा होने तक इसे सेका है इतना ज्यादा टेस्टी है इतना ज्यादा मैं आपको बता नहीं सकती बस आप बनाएए और आप ही कमेंट करके मुझे बताईए तभी मुझे ज्यादा अच्छा लगेगा क्योंकि मैं खुद से अपनी बड़ाई करूं ये मुझे अच्छा नहीं लगता लेकिन बताना जरूरी था दही के साथ खाया है रेसेपी ट्राई कीजे अच्छा लगेगा ये मेरी गैरंटी है अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब धन्यवाद